जय बोलेनाद, जय शिवशंकर, हरहर महादेव प्रणाम स्विकार करें स्वामी आपकी समादी जो बहु हुए उसके लिए हम सभी एक्षमा प्रार्थी है पर आपका जागना आवश्यक था अपना अभी प्राय कहो दीवी अभी प्राय तो पुत्र गनेश बताएगा मता गोरी पिता शंकर, जय जय गोरी शंकर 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 अपना प्रयोजन कहो पुत्र प्रयोजन पुत्र का कहा? पिता का ही है परन्तु कहना पुत्र को है कहो, क्या क्या ना चाते हूँ? यहीं कि शास्त्रों के विदान के अनुशार मता को पृत्वी और पिता को आकाश्थामान माना गया है और मैंने अपने मता पिता की तीन परिक्रमा पूर्ण करके प्रित्वी परिक्रमा से भी अधिक पुन्य प्राप्त कर लिया है और माता-पिता सर्वोबरी होते हैं बालत का इस जगत से परीचाई कराने वाले माता-पिता ही होते हैं उनसे अधिक श्रेष्ट, पूज्य और मान्य अन्य कोई नहीं बेह संतान का संपूर्ण जगत होते हैं उनकी परिक्रमा संपूर्ण करना प्रित्वी परिक्रमा करने जैसा ही है गणेश, तुम्हारी बुध्धिमता और प्रतिवा से मन प्रसन्न गुआ तुमने अपनी चतुरता से कार्थिके को पराजित किया अब तुम प्रतम विवा करने के अधिकारी हो गए हो पित्रुवर, बड़े ब्राथा कार्थिके को पराजित करने की तो मैं कल्बना तक नहीं कर सकता और अपनों से बड़ों को पराजित करने की भावना रखने वालों को कभी विज़ाई होते हुए नहीं देखा गया आपके कहने से मैं इस परदा में सम्मलित अवश्य हुआ पर तुम्हें स्वयम नहीं चाहता कि बड़े ब्राथा कार्थिके पराजित हूँ आपकी आगया वह परिक्रमा पूर्ण करने के लिए मैंने अपने माता-पिता की परिक्रमा की है पित्रुवर ब्राथा कार्थिके تو मुझसे बड़े ही है प्रथम विवा तो उनिका होना चाहिए इसका नीनाए तो कार्थिके के द्वारा ही होगा जैसे आपकी आग्या, हम बड़े प्राता कार्तिके की प्रतिक्षा करेंगे ओ नमो भगवते रुद्राय, शिवे भक्ती, शिवे भक्ती, बग्दिर शिवे, शिवे, अल्यथा शर्णम नास्ती, त्वमेव शर्णम अबा कार्तिके का प्रणाम स्विकार करें मुनिवर, यह शिवे भक्ती, एवं बैदिक धर्म का रचार प्रसार करने का वचन पूर्ण करने के लिए आगए हो, यह जानकर अतिपसंद हो मैं अपना वचन अवश्य पूर्ण करूँगा मुनिवर, किन्तो इस समय मैं आपके दर्शन करने आया हूँ माता पिता की आग्या से मैं प्रित्वी की परिक्रमा के लिए निकला हूँ, यह कारे पूर्ण होते ही मैं आपके पास लौटाऊंगा और अपने शेश कर्तव को पूर्ण करूँगा माता पिता की आज्या से परिक्रमा करने निकले थे तो उनकी आज्या क्या उलंगन कर या आश्रम में क्यों चले आए मैंने कोई आज्या को उलंगन नहीं किया मुनिवर पित्वी की परिक्रमा करते समय मार्ग में आपका आश्रम आया तो आपके दर्शन का लोब भी मन में आ गया दर्शन सक्ते हैं किन्तु दर्शन का लोब सक्ते नहीं है यहां आने का अन्य कारण भी है हाँ पूजेवर अन्य कारण भी है क्या? प्रिथवी की ये परिक्रमा मेरे और छोटे भाई गणेश की बीच एक स्पर्धा है और छोटे भाई को पराजित कर नविजई होना नहीं चाता क्यूँ? यदि ऐसा हुआ तो जगत में सदा सदा के लिए बड़े भाई के बड़पन के प्रती साधारन जन का विश्वास ही उड़ जाएगा जगत का विश्वास प्राप्त करने के लिए तुम क्या इस पर्धा में होने वाली विजई को खोदोगे? जगत के विश्वास की प्राप्ती से बड़ी विजय और क्या है मुनिवर उसके सामने अन्य सभी विजय तुछ है ऐसा ही है और ऐसा ही होगा यह शस्वी भाव मन प्रसंद कर दिया है तुमने जिस शिव भक्ति और वैदिक धर्म का प्रचार तुम करना चाहते हो उसका व्यभार तो तुम्हारे जीवन में उतर चुका है तुम अपने अभियान में अवर्श्य सफर होगे करतिके आज्या दीजे मुनिवर गणेश मेरी प्रतिक्षा कर रहा होगा गणेश हो जाएगा जाया आजएंगे अरै आथो जाएगे पर ये क्यों उचित हुआ तो अनुचित हुआ मैंने अपने माता पिता की परीक्रमा करके परित्वी परीक्रमा को छोटा बना दिया, क्या यह उचित हुआ आपने स्वेम कहा था गनेश भहिया कि माता पिटा सर्वो परी होते हैं तो उनकी प्रिकर्मा भी श्रेष्ट और उचिती मानी जाती है ऐसा मैं मानता था आप भी मानते हैं पर क्या बड़े ब्राता कार्थी के भी ऐसा मानेंगे हो सकता है उन्हें यह प्रिय लगे यही सोच सोच कर मन व्यतित हुआ जा रहा है क्यों लगेगा अप्रिय आप दोनों भाईयों में तो अटूर्ट प्रेम है आपके इस कारिय से वे वैथित होंगे ये सोच के आपको वैथित होना वैथ है फिर भी मैं उन्से ख्षमा अवश्य मांगूंगा देवी पारवती आज गणेश की बुद्धिमता ने उसके उज्वल भविश्य का परिचे दिया है निश्य ही गणेश जन जन द्वारा पूची होगा गणेश ही क्यों कार्थिके भी ज्ञान और धर्म के विशे में अग्रणी है वह दातों के वल रिशी मुन्यों का सत्संग करता है अपितु वे उसका उपदेश सुनने के लिए लालायत रहते है अपने माता पिता के प्रती उसके मन में आदर सम्मान है तो छोटे भाई अगात इसने भी है मुझे तो ऐसा प्रतीत होता है कि गणेश को विजई करने के लिए ही वह लौटने में विलंब कर रहा है संभवता तुमारा विचार सही हो पर जब तक कार्थिके लौट नहीं आता तब तक इस विश्य में निश्चित रूप से कुछ नहीं का जा सकता कि गणेश भी उसी की प्रतिक्षा कर रहा है अगरेश भीया तो देखो कुमार कार्थिके आ गए गणेश तो मुझसे पहले प्रित्वी की परिक्रमा करके लौट आए इसकी मुझे प्रसंदता है इस विजय के लिए बदाई कैसे विजय और कैसे बदाई मैं तो लज्जित हूं और शमाप्रार्थि भी क्योंकि मुशक रात तो पहले माता पिता के धर्शन कर उनका अशरवात प्राप्त कर लें उसके पश्याद इस विशे पे चर्चा करेंगे आओ लोग करतिके भी आ गया और अब दोनों इसी और आ रहे हैं हाँ दोनों की जैजय कार भी हो रही है अब आप दोनों की विभा की मुश्रा अवर्शे कर दें देवी हम अपनी इच्छा को पुत्रों पर धोपने के पक्ष्म नहीं है ऐसा क्यों कह रहे हैं स्वामी पुत्रो अब दोनों का विभा तो माता पिता की इच्छा से ही होगा अवश्य होना चलिए पर कारतिके आपनी विभा करने की अनिच्छा पकट कर चुके हैं विधर्मकारी और लोग कल्यान में प्रवत्त शिवनंदन कुमार कारतिके की जैग दोरी पुत्र घजानन गणेश की तो दोणों ही प्रिथ्वी परिख्रमा में विजह रहे हो गड़ेश ने अपने गुद्धी कोश्चल से माता पिता की परिख्रमा करके प्रिथ्वी परिख्रमा का पुण्यों प्राप्त किया और कार्टिके ने प्रिथ्वी की परिख्णमा करके माता पिता की आज्या का पालन किया ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय आउ नारत तुम सदा ही समाचार लेकर आते हैं आज समाचार लेकर जाना भगवन क्या है वो शुब समाचार जो कैलाश से प्रसारित होने जा रहा है मैं भी तो सुनों गणेश और कार्टिके दोनों ही प्रिथ्वी की परिक्रमा स्परधा में विजय होकर लोटें ने संदेश शुब समाचार है स्परधा में दोनों का विजय होना जगत के लिए माता प्राय स्परधा में इर्शा एहंकार और दुर्भावना का तिमार रहती है परन तु ये स्परधा जगत की अनुठी स्परधा मानी जाएगी स्कंद कुमार कार्थी के मंदगती से अपने वाहन मयूर पर जा रहे थे ताक्यारफ गणेश की विजय हो और गणेश ने विजय कि यविया लोग से नहीं माता-पिता की आढ़्या का पालन्य पूर्ण करने के हितू माता-पिता की परिक्रमा की माता ये आदर्श परधा क्या जगत को ये शुब्संदेश नहीं देती यदे इस परधा सद्भावना पूर्ण तो दोनों पक्ष संतुष्ट और विजय हो सकते हैं नारत तुमने तो समाचार को शुब संदेश बना दिया नाराय नाराय बनाने बिगाडने का कारिय नारत से कैसे हो सकता है भगवान भुले नात ये सब तो आपकी लीला है सात्रिक गणों से संपन्य आपके दोनों पूत्र बधाई के पातर तो है ही परंत उनके माता पिता होने के नाते आपको भी बधाई हो अपनी बधाईयों का भंडार सुरक्षित रखना नारत हम शीक रही दोनों का विवाह कर रहे हैं उस समय आवशकता होगी मैंने इन दोनो के लिए कन्याई भी देख लिए भगवान भुलेनात के इच्छा के अनुरूप मैंने राजा विश्वुरूप को आपका संदेश पहुचा दिया था वे अपनी दोनों पुत्रियों सहित इस विशेपर आपसे निवेदन करने यहां आय भी थे माता भुलेनात अब अधिक मिलम न करें मैं शीग रही आपके इस निरने की सुचना उन्हें देता हूँ नहीं देवरिशी नहीं ये संभव नहीं संभव नहीं नारायन नारायन कैलाश की इस पुण्डे धर्ती पर शक्ति स्वरुपा माता पार्वती और तीनों लोकों के स्वामी पिता भगवान भोलेनात के गुनसंबन्न पुत्र कुमार कार्थी के लिए असंभव क्या है ये सत्य तो शक्ति और सामर्थ का परिचायक है देवरिशी किन्तु विवा का विशय सर्वताभिन है विवा ना करने का अपने नेड़ने तुमेंसे पूर्व भी सबश कर चुका हूँ इस विशय में मुझे अधिक विवश ना किया जाए तु मेरे हित्मे होगा अब मुझे दक्षिर शेत में जाने की आज्यां प्रदान करें ताकि मैं अगस्रिशी को दिये गए अपने वचन को पूर्ड कर सकूँ बड़े ब्राता कार्तिके यदि आप विवा नहीं करेंगे तो मैं भी आजन में अविवाहित रहूंगा तुम क्यों आविवाहित रहोगे मेरा यही प्रेशन तो आपसे है मैं बार बार स्पष्ट कर चुका हूँ कि मैं धर्व और शिव भक्ति के प्रचार का कारे पूर्ड करना चाहता हूँ मेरे जीवन का उद्देश और मार्ग भिंध है विवाह इसमें बादक है लेकिन तुम्हारे साथ ऐसी कोई स्थिति नहीं इसलिए तुम्हें विवाह करना ही चाहिए गणेश हम कार्तिके को विवाह के लिए बात नहीं कर सकती स्थितिस पष्ठ है अब तुम्हें विवाह करना ही चाहिए हम राजा विशुरूप को वचन दे चुके हैं अब तो बुद्धी और सिद्धी का विवाह गणिश से ही करना होगा नारद तुम्हें विवाह के पास जाओ और उन्हें सुचित करूँ कि वे विवाह की तयारियां आरंब करें कार्तिके तुम्हें गणेश के विवाह के पाईशाथी दक्षिर जाओंगा अर्था गणेश के विवाह के शुबारम शुब ही शुब होगा मंगल ही मंगल होगा बोलिये मंगल मुर्ती गजानन गणेश की मंगल मुर्ती गजानन गणेश की है श्वेतां गोप सरनेत्रहस्ति बदना कंथे चमूतावली देवा नाम प्रमुखोस्ति शंकरसुतो शचंद्रवच्छान्ति दह विगनानाम प्रतिकारकार्यक्षला श्चासीनमूशासनों शोयात् गणनाथ भार्ययमने भूयाच्चसन्मंगलम् स्वर्गंगा सुरभिष्च दैवत तरू सूर्याचभा कवमुदी सिधिंपुन्य विवाहत आर्य परता दृष्टवाच्छसं मोहिताह तद्वद पुद्धी विवाहकार्यकर्णे मज्जन्ति दिख देवताह इत्थम सिधि सुबुधि दन्तियमने कुर्वन्तु वो मंगलम् करता है करता है करता है करता है वो पुपतित भक्तगर ध्यान से सुनेगे तोला मोगा गणेश जी वगवान भुलेनात और माता पारवति के पुत्र होने के कारण लिगना हरता और सुप्रकरता तो है यह है परणतु स्रिवाव उप्रान अब उन्चे गुड़ों और शक्ति में व्रिद्धी हुई है क्योंकि अब उनके साथ गुद्धी और सिद्धी है जो भी भक्तगर गणेशी के साथ गुद्धी सिद्धी की आराजना करेगा उसे भड़ो आश्वरिय लें सब कुछ प्राफ पर इसे लें मेरे प्रियश्वर्त गण मेरे साथ प्रेम और श्रद्धा है कि इस्कार से बोलू कि ओम श्री गणेशा म।स्ट दिन्तर शे convicted वेजुआ कि न्हों कि ऊ ओ पावि dess m तुम तीनों को विरश्रुब आशिर्वाद जगत का कल्यार ही कल्यार करते रहो अब मैं माता पिता का आशिर्वाद क्राप कर दक्षिन के और प्रस्थान करूँगा माता श्री, तिता श्री आपकी आज्याँ और आशिर्वाद का इच्चो पिते आप अकमे बड़े भ्रादा को दक्षिन क्यों जाने से रोकते क्यों नहीं व्यर्थ है उन्हें रोकना दक्षिन ही उनका करमक्षेत्र है वे वह जाकर धर्म और भक्ति की नई परंपरा को सुत्रपात करेंगे तथा अन्य देवी देवताओं से अधिक पूझ्य होंगे गुरुमुखम, शटमुखम, सुब्रमन्यम आधी नामू से दक्षिन वास्यों की पूझा करेंगे दक्षिन वास्यों के मन में शिव भक्ति की जूती जगानी तथा व्यदिक धर्म के प्रचार हे दू कुमार कार्तिके ने दक्षिन की ओर प्रस्थान किया वैसी ही शिव भक्ति उजैनी नरेश चंद्रसेन के हिर्दे में भी विराजमान थी चंद्रसेन के शिवभक्ती से उज्जैनी के प्रजाजन भी अभी बूत थे राजा चंद्रसेन सदा ही शिवभक्ती में लीन रहते थे अम नमद्स सीवाज अंगा अम नमद्स सीवाज अरे रूक्यों गया चल आगे बढ़ तनिक सुनो मा, ध्यान से सुनो क्या सुनो? क्या तुम्हें कुछ भी सुनाई नहीं देता मा? इन दो कानों से तुम्हें कुछ भी सुनाई नहीं देता पर तेरे भी तो चार कान नहीं है ऐसा क्या है जो मैं नहीं सुन सकती और तू सुन रहा है ओहो मा, कान से नहीं, मन से सुनो, मन से, फिर तुम्हें भी सुनाई देगा क्या सुनाई देगा? ओम नमाशिवाई, ओम नमाशिवाई, ओम नमाशिवाई सुनाई है, पहुत के ओम नमाशिवाईगाई… और प्रेटे शरीका, प्रेटे शरीका बेटा, क्याएगा इचेख दyorsunाई परसमे गोचे सुनाई है, प्रेटे सुनाए है, प्र 요 locals, पराजए प्रेटे शरीका मीसrikा मी घृटे के घृटेक取त हो जिए है ओन्नमाष्ष्वाइ माता इसे मुष्भ्बक क्यों नहीं के उच्छ यह तुम्हारा कुछ रहे हैं था है महाराज मेरा पुत्र है तुम्हारे पुत्र के मन में धगवान शीव के प्रति प्रगाड स्रद्धा है मादा चैसी स्रद्धा और कहा की स्रद्धा मुर्ख बालक के मन में कहां से होगी श्रद्धा चलए आजे शमा करे महराज, आप इसके मोरकता के लिए इसक शमा करे महराज चल उत, चल घर चल, चल घर चल, चल जोड़ो ना माँ चोड़ो ना माँ चर्ड़ दो नमा चर्ड़ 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 पथर पढ़े तरी बुद्धी पर है तो नहीं तो नहीं में घुसा तो गुसा राजा जी के पुझा कश्में भीचा गुसा यह तो राजा जी ने हम पर दया की नहीं तो तुझे और मुझे दोनों को कारावास में डाल देते हैं जीवन भर सड़ते रहते वहां देख आगे से वहां जाने की मुर्खता कभी मत करना किंतु मा मैं अपनी इच्छा से तो वहां नहीं गया था नहीं नहीं तुझे तो राजा जी ने बुलाया था राजा जी ने नहीं मा भगवान शिव जी ने बुलाया था चलता है चुपचा, नहीं तो दुए घुमा के, चल, सीधी तरह चल नहीं तो तेरा खाना पिना बन कर दो मेरा खाना भले ही बन कर दो, किन्तु मैं भगवान चुजी के दर्शन करने अवश्य जाओंगा, मुझे जाने दो ना मा चल, सुना नहीं, मैं कहती हूँ चल, अले घर चल, जली अली चल, नहीं तो राजा जी के सैनिक आते ही होंगे और पकड़ लेगे हम दोरों को तुम स्वेम भैबित हो और मुझे भी भैबित कर रही हो कहां राजा जी कहां है उनके सेने कौन आ रहा है हमें पकड़ने मा؟ तुम घर जा पुझे जाने दो ना भगवान चुżenij के दर्शन करने मैं भगवान चुझी के दर्शन करूंगा फिर वहीं मुर्खो जैसी बातна अरे दुरगुदी भगवान के दर्शन करते हैं राजा महराजा शि deeply उन्हीं को दर्शन देते हैं में क्यों देने लगें भलावो पर दर्शन था क्यों केbest यो मां भगवान राजाइंध में भूद्छ नहीं करते हैं तो सभी के मैं सब्सक्राइक और सब्सक्राइब तुम्हीं मान जाओ न मुझे जाने दोनों भगवान शुजी के दर्शन करने चुपो जा और चल घर चुड़ो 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 मैं तो चला भगवान शुजी के दर्शन करने जाओ नुख थुज्का अबशी कोई व्हां नुख जा रहे हैं दूदी में ग्हेरा पानी है रे बेटा नुख जा शुटा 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 शुक शुटा पहला है बेटा फेरा शीकर! लो नमाचि नमाचि माचि, लो लो नमाचि चूरोएथ लो नमाचि भी नमाचि माचिमम प्राशे डार वो दोगवार मोर आया हुआ ऴी कमी अरपना आया कमात अल सुममा शपल मोर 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 σँमा अमनमाशिवाट, अमनमाशिवाट, अमनमाशिवाट.. एप फेरो फेरो पेरो ना, देटा मेरा श्रीकर्ण छोड़ देआ पजे, मैं किस के साहरेची होगी जी ने जी मार गया मुझे, मेरा बेटा, मेरा शीकर गोपा नदी किनारे रोती ही जा रही है, रोती ही जा रही है क्या हुआ उसे, लगता है उसका बेटा श्रीकर कहीं भाग गया है भागेगा क्यों, कहीं गया होगा, आ जाएगा वो शिप जी की भक्ती में बावना होके नदी में कूट पड़ा अब विज़ारी भॉपा का, क्या हाल हुआ होगा रोते रोते अरे, उसे कोई धिरिस तो बंधा उस निर्धन का धन तो उसका बेटा श्रीकरी है अब खड़े खड़े यहां दयाई ही दिखाते रहोगे चलो चलकर उससे पूछते हैं और श्रीकर को ढूड़ने का उपाई करते हैं ए बगवाल, यह क्या कर दिया तुमने यह क्या अन्या ही क्या, क्या दोश था मेरा क्या अपराद किया था मैंने क्या, किसका मज दुखाया था मैंने क्यों, क्यों मेरे बेटे को मुझ साला कर दिया अब मैं जीऊंगी किसके जारे आई मैं क्या करूं मैं क्या करूं तुम्हारा बेटा श्रीकर कहां है केवल इतना ही जानती हूं कि बगवान शिव के दर्शन के हट करते हुए वो शिप्रा नदी में कूद पड़ा और और वहां से वह बाहर नहीं आया क्या जिप्रा नदी में कोच पड़ा शब दर्शन के लिए तुम्हें रोकने से कैसे मा हो तुम्हें भी कोच जाना था उसके पीजे क्या किसी नों उसे नदी से निकाला नहीं क्या मा कोई नहीं जा पहुनें पॡ़ूप लृइंटने bon topics kuई नहीं जानता था पता नहीं क्या हुआ उसका बो ढोग गया यह यह अंतार इंध 15된 पॉस्बार khaja करते हं उन्हें अई oni एक मरने नहीं दिय करते हैं न्कीं हाँ भागोण नैश्य उसकी रख्षा की होगी वह जीवित ही होगा। इसलिए सेनिक उसे पकड़ने आये होंगे क्या क्या दिन दिखाएगा मुझे बेटे शीकर मैं आ रही हूं उस पार तेरे पार शीकर बेटे शीकर ओम नमा शीवार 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 महाराज रुपुदमन, कहिए महाराज सिंगर, तेख रही है ना, हाँ देख भी रहा हूं और समझ भी रहा हूं, राजा चंद्रसेन की इस नगरी में छोटे छोटे बालब की शिभगतिर पूजा में डूबे हुए, जिस राज के छोटे बड़े सभी अपना कर्म भूल कर पूजा पाठ में लगे रहते हो, वहां आत्म रक्षा और नगर रक राजा शेगिदत, मैं तो कहता हूं, जिस राजे का राजा चंद्रसेन स्वयम राजदिन शिभगति में ख्वया रहता है, वहां की प्रजा भला अपनी रक्षा की बास सोच ही कैसे सकती है, और यदि सोच भी ले, तो कर क्या सकती है, जहां राजा ही दुर्बल हो, वहां क प्रजा तो और अधिक दुर्बल होती है, वहां जिस राजे में राजा और प्रजा दोनों ही बेसुद हो, वहां तीसरों को इस ठिती का लाब उठाने से चूपना नहीं चाहिए, अर्थात, आप मेरा अर्थ नहीं समझे, आप अपना अर्थ, इस पस्ट करें महाराज ने पुदमन, इस से अधिक और क्या स्पस्ट करूँ, आप राजा हैं, और दूसरे राजा की राजनेतिक भाषा का ज्यान तो आपको ओना ही चाहिए, वैसे राजनीति में स्पस्ट कुछ नहीं होता, हाँ, राजनीति में तो सांकेतिक भाषा का चलन है, इंतु मूर्क जन इ इसे छल कपट की भाषा कहते हैं, इस समय मूर्कू की चर्चा का क्यालाब, मूल विशे पर आये तो उत्तम हैं, विशे और विचार तो हम दौनों के हित्में हैं, इस उज्जेन नगरी का राजा चंद सेल्व, सदेवीश्य भक्ती में पुया रहता है, शासन पर उसकी पक मैं आपसे सहमत हूँ, हम सहय जी राजा चंद सेन को बंदी बना लेंगे, आग्या दीजे महराज, हम अभी अपनी अपनी सेना को लेकर जाते हैं, और राजा चंद सेन को बंदी बना कर लाते हैं, जाओ, विचाई हो, चलो नहीं भगवान नहीं, ऐसा नहीं होने देना, सब कुछ आपके वश में हैं, इन दुरुष्टी राजाओं के सोचने से क्या होता है, और फिर हमारे राजा जी तो आपके भक्त है, तिन रात आपकी भक्ती करते रहते हैं, क्या आप उनके साथ इतना बड़े अन्याई करें इन दुरुष्टी राजाओं के हाथ में ऊंका राज दे देंगे, नहीं न, मुझे विश्वास है, पुरा इश्वास है, आप ऐसे नहीं होने देंगे, और हमारे राजाजी के रक्षा करेंगे बोले न, ओम्दामा शीबार ओना माशी बाइब कर दो